हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे चैनल Online Prep में। तो आप लोगों को बता दें, UP TET 2023 से रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट अपडेट आई है जो कि आप सभी लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस बार का जो UP TET होगा आप सभी लोग उसके लिए एलिजिबल होंगे और अप्लाई कर पाएंगे। इस जानकारी का स्रोत भी जानेंगे, साथ ही साथ ये भी जानेंगे कि बाकी न्यूज़ ने क्या लिखा है इस जानकारी को लेकर। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं एक जो ट्वीट है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप लोगों तक पहुंच भी गया होगा ये ट्वीट, जो कि दिया गया है department of basic education Uttar Pradesh द्वारा। और इसकी पहली लाइन आप सभी लोग देख सकते हैं, UP TET 2023 की अधिसूचना जल्द जारी होगी। ये लाइन जो है ये बताती है कि इस महीने के अंत तक नोटिफिकेशन यानी अधिसूचना जारी कर दिए जाएंगे UP TET 2023 के। साथ ही साथ इसमें आंकड़ों से संबंधित कुछ आंकड़े दिए गए हैं जो कि पिछले साल के हैं, जिसमें इक्कीस लाख पैंसठ हजार कैंडिडेट ने एग्जाम रजिस्ट्रेशन कराया था, जिसमें बारह लाख इक्यानवे हजार लोगों ने प्राइमरी के लिए, आठ लाख तिहत्तर हजार लोगों ने हायर प्राइमरी या अपर प्राइमरी के लिए किया था। साथ ही साथ आप देख पाएंगे इसमें यूपी गवर्नमेंट को टैग भी किया गया है इस ट्वीट में, इसलिए ये ट्वीट काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये कब ट्वीट किया गया है आप देख पाएंगे, यहाँ पे आप देख पाएंगे सुबह दस बज के छः मिनट पे पाँच मार्च को ये ट्वीट किया गया है और इतने व्यूज़ हैं। साथ ही साथ आप देख पाएंगे अदर जो मीडिया सोर्स है उसमें क्या-क्या लिखा गया है, जैसे न्यूज़ एटीन ने लिखा है यूपी टीईटी को लेकर आ गई ऑफिशियल जानकारी, इस तरीके से ये जानकारी लिखी गई है। वहीं हिंदुस्तान में लिखा गया अधिसूचना जल्द, यहाँ पे लिखा जल्द के ट्वीट के बाद बेसब्री से नोटिफिकेशन का इंतजार कर रहे हैं अभ्यर्थी। इसी तरीके से आप देख पाएंगे नव भारत टाइम्स भी लिखता है। इसका मतलब है कि आप लोगों को बता दें जो अभी 2021 में जो UP TET का एग्जाम हुआ था उसके अभी पूरी तरीके से रिजल्ट इशू नहीं किए गए हैं, वो मामला कोर्ट में है, लेकिन उम्मीद की जा रही है कि 2022 को लैप्स करके 2023 कराया जाएगा, इसलिए ये ऑफिशियल जानकारी दी गई है। जल्द ही आप लोगों को जब ऑफिशियल इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन जारी कर दिएंगे तभी भी बता दिया जाएगा। लेकिन ये आप सभी स्टूडेंट्स के लिए गुड न्यूज़ है कि अगर ये टाइमली टाइम पे आ जाता है तो जो भी स्टूडेंट्स अभी तक फर्स्ट सेमेस्टर में हैं या सेकेंड में जा रहे हैं वो सभी लोग एलिजिबल होंगे। तो आप सभी लोग तैयारी में लग जाइए, जैसे ही कोई इंपॉर्टेंट अपडेट आएगी आप सभी लोग को बता दिया जाएगा। साथ ही साथ बता दूं कि ये जो ट्वीट है इसका लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा, जिसको आप खुद भी देख पाएंगे और उसको वेरीफाई कर पाएंगे। तो आज की अपडेट में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए bye bye, take care and keep watching.